हेलो, hasan law study में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने जा रहे हैं hindu law में हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत उसके जो प्रारूप हैं, उसके फॉर्मेट, model format हैं, उन फॉर्मेट के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूं। तो दो फॉर्मेट पर चर्चा हो चुकी है, आइए अब तीसरे फॉर्मेट पर चर्चा करेंगे। अंतरिम भरण पोषण प्राप्त करने हेतु प्रार्थना पत्र, इस पर डिस्कस करेंगे आज। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कर लें, बिल्कुल निःशुल्क है। मेरे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट भी क्या करें। तो देखिए, ये जो एप्लीकेशन है वो अंतरिम भरण पोषण प्राप्त करने के लिए प्रार्थना पत्र है। जब पति तलाक की याचिका कोर्ट में दायर करता है, उसके बाद जो उत्तरवादिनी है, जो उसकी पत्नी है, वो केस लड़ने के लिए वो उसके खिलाफ अंतरिम भरण पोषण का वाद दायर करती है, क्योंकि बहुत शीघ्र ही और बहुत जल्द ही उसे ये धनराशि प्राप्त हो जाए। और ये सीआरपीसी 125 के अंतर्गत यहाँ चर्चा नहीं कर रहे हैं, बल्कि अंतिम अंतरिम अंतरिम भरण पोषण की यहाँ बात कर रहे हैं, जो इस अधिनियम हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के अंतर्गत धारा-24 में इसका प्रावधान है। यानी कि जो भरण पोषण लंबे समय तक मिलेगा, उस भरण पोषण से पहले अंतिम अंतरिम भरण पोषण दिया जाएगा। अंतरिम, अंतिम नहीं, अंतरिम, यानी इसका मतलब होता है कि अभी और बाकी है। तो अंतरिम भरण पोषण के बारे में ये आवेदन कैसे करेंगे, एप्लीकेशन कैसे लिखेंगे, यानी केस कैसे तैयार करेंगे, वाद पत्र कैसे तैयार होगा। तो क्या करेंगे, वही शुरू से कि न्यायालय श्रीमान करके, न्यायालय जो भी न्यायालय है, पारिवारिक न्यायालय है या जिला न्यायालय है, इन दोनों न्यायालय में से कोई एक न्यायालय होगी। ज़्यादातर संभावना पारिवारिक न्यायालय होती है, तो लिख देंगे आप, ठीक है, कि न्यायालय श्रीमान, पारिवारिक न्यायाधीश, जिला, जो भी जिला, बरेली, पीलीभीत, जो भी है आपका। एक तरफ याचिका संख्या और दूसरी तरफ सन। फिर क्या होगा, वही जो तलाक या विवाह विच्छेद में मैंने जो बताया था, पहले नाम याचिकाकर्ता का होगा, उसके बाद उसकी बल्दियत, उसकी आयु भी लिख सकते हैं, जाति भी लिख सकते हैं और निवास लिखते चले जाएंगे। उसके बाद नीचे लिख देंगे याचिकाकर्ता, फिर बीच में लिखेंगे, बीच बीच में बनाम, उसके बाद फिर लिखेंगे जो उत्तरवादिनी है उसका नाम, उसके हस्बैंड का नाम, जाति और निवास, और नीचे लिख देंगे उत्तरवादिनी। फिर वही टाइटल लिखेंगे कि अंतरिम भरण पोषण प्राप्त करने हेतु प्रार्थना पत्र, या यूँ कहा जाए कि प्रार्थना पत्र धारा 24 हिंदू विवाह अधिनियम 1955 वास्ते वादकालीन भरण पोषण। यूँ ही लिख सकते हैं, इस तरीके से लिख सकते हैं कि वादकालीन भरण पोषण हेतु प्रार्थना पत्र धारा-24 हिंदू विवाह अधिनियम 1955, इस तरीके से भी लिख सकते हैं। अब फिर उसके बाद क्या लिखेंगे कि उत्तरवादिनी निम्नलिखित प्रार्थना करती है। उसके बाद नंबर डाल के ये कि पहला टॉपिक ये कि कि उत्तरवादिनी याचिकाकर्ता की विधि पूर्वक या हिंदू विधि के अनुसार संपन्न विवाह के अनुसार धर्मपत्नी है, या हिंदू रीति रिवाज के संपन्न किया गया जो विवाह है उसके अनुसार धर्मपत्नी है। नंबर दो, याचिकाकर्ता ने उत्तरवादिनी के विरुद्ध उत्तरवादिनी के विरुद्ध हिंदू विवाह अधिनियम 1955 की धारा 13 ठीक के अंतर्गत जो विवाह विच्छेद है उसकी याचिका पेश कर रखी है कोर्ट में, ठीक है, ये लिखना है, जिसमें आगामी ये तारीख है, जो भी तारीख है वो तारीख लिख दीजिए, आगामी ये तारीख है सुनिश्चित है या जो तारीख है वो लिख दीजिए। फिर लिखेंगे नंबर तीन पे, नंबर तीन पे क्या लिखेंगे कि उत्तरवादिनी एक गरीब है, अगर अनपढ़ है तो अनपढ़ महिला है, या साक्षर है तो साक्षर महिला है, जिसके पास आय का स्रोत नहीं है जिससे वह अपना भरण पोषण कर सके, मतलब कोई सहारा नहीं है उसका, वो अनपढ़ है या साक्षर है या गरीब है, ठीक, गरीब और साक्षर लिख दीजिए, आजकल ज़्यादातर लोग पढ़े लिखे हैं, अनपढ़ है तो अनपढ़ लिखिए, तो गरीब है, अनपढ़ है और आय का स्रोत नहीं है, वो अपना भरण पोषण करने में सक्षम नहीं है। चौथा पॉइंट की याचिकाकर्ता, जो याचिकाकर्ता करता है काम, डॉक्टर है या कोई टीचर है, कोई क्लर्क है, तो जो भी है कि जो जो याचिका करता है वो एक क्लर्क है, एक अच्छे पद पर है, सरकारी क्लर्क जॉब है उसकी, और यहाँ यहाँ निवास करता है, या जहाँ निवास करता है वहीं जॉब करता है, अपनी अनुसार ये पूरी बात लिख दी जाए। अब नंबर पाँच ये लिख दिया है ये कि जो उत्तरवादिनी है, ये कि उत्तरवादिनी अपने मायके में आकर रह, मजबूरन रह रही है, उसके माता पिता जो हैं वो बहुत गरीब और वृद्ध हैं, इतने कमज़ोर हैं कि उसका भरण पोषण करने में भी असमर्थ हैं, ठीक, उसका भरण पोषण करने में असमर्थ हैं और उनके पास आय का कोई साधन नहीं है, जिससे कि वो अपनी बेटी का भरण पोषण कर सकें। ये लाइन लिखना होगी। अच्छा, उसके बाद नंबर छः पे आएँ और ये लिखें कि उत्तरवादिनी, वो सॉरी फिर सुन लीजिए, नंबर छः पे आएँ कि याचिकाकर्ता द्वारा झूठे, या जो याचिकाकर्ता है उस याचिकाकर्ता ने झूठे, बेबुनियाद या दूसरी भाषा में कहिए निराधार, गलत आधारों पर विवाह विच्छेद की याचिका की है। मतलब उत्तरवादिनी ये कहेगी, अपने से कह रही है कि जो याचिकाकर्ता है उसने मुझे झूठे, बेबुनियाद और गलत आधार पर विवाह विच्छेद की याचिका न्यायालय में दी है, बिल्कुल गलत है, झूठी है। उत्तरवादिनी अत्यधिक खर्च वहन नहीं करती, कर सकती, ठीक है, अत्यधिक खर्च वहन खर्च नहीं कर सकती है और हर एक तारीख पर न्यायालय आने में भी उपस्थित होने के लिए उसे पैसा चाहिए। ये लाइन लिखेंगे क्योंकि हर एक तारीख पाने के लिए उसे पैसा चाहिए। नंबर अगला डाल दें ये कि कि ऐसी परिस्थितियों में ध्यान में रखते हुए और न्याय हित में, ऐसी परिस्थितियों को ध्यान रखते हुए और न्याय हित में, न्याय हित में उत्तरवादिनी अपने भरण पोषण के लिए ये आवेदन प्रस्तुत कर रही है, अपने भरण पोषण के लिए इतने रुपए के लिए आवेदन प्रस्तुत कर रही है, हकदार है, हकदार लिख सकते हैं कि इतने रुपए की हकदार है। अगर टॉप लिखेंगे ये कि याचिकाकर्ता, याचिकाकर्ता, याचिकाकर्ता जो कोर्ट में तलाक के लिए अपनी याचिका लेके आया है, तो याचिकाकर्ता एक साधन संपन्न व्यक्ति है, यानी यूँ कहा जाए कि वो एक मालदार व्यक्ति है, उसके पास काफ़ी पैसा है, काफ़ी अर्निंग करता है, सरकारी स्थायी जॉब है उसकी, तो इसीलिए ये उचित है कि उत्तरवादिनी को उससे भरण पोषण के लिए और जो प्रार्थना पत्र है उससे खर्च के लिए, जो प्रार्थना पत्र है या बादकालीन जो खर्च होगा उस खर्च को दिलवाने के लिए पेश की कर रहा है, आवेदन दे रही है, आवेदन इस पर दिया है, पेश करने के लिए आवेदन दिया जा रहा है। लास्ट में लिख दें, अतः निवेदन है कि इस याचिका के निर्णय होने तक, जो याचिका है उस याचिका के निर्णय होने तक उत्तरवादिनी को बादकालीन भरण पोषण दिया जाए। ठीक, अब रुपया कितना दिया जाए वो लिख दें, इतना इतना रुपया दिया जाए उस खर्च के लिए और भरण पोषण के लिए, और उसके बादकालीन खर्च जो हो वो दिया जाए, वो आप जोड़ कर उसमें लिख दें। आदेश पारित करने की कृपा करें। ठीक, उसके बाद एक साइड से, यानी कि जो सीधे हाथ की तरफ है हमारा, उस तरफ राइट हैंड पर लिख दें उत्तरवादिनी और उसके साइन करा लें, और दूसरा जो लेफ्ट साइड है उस पर जो अधिवक्ता है उत्तरवादिनी का, वो अपनी मोहर स्टैम्प लगा दे और स्थान लिख दे और दिनांक लिख दे। ठीक इस तरीके से ये कौन सी भरण पोषण के बाद हेतु प्रार्थना पत्र लिखी जाएगी और तैयार हो जाएगी और न्यायालय में जाकर पेश कर दीजिए। इसके साथ में वो प्रार्थना पत्र आप लगा सकते हैं याचिका के समर्थन में, जो समर्थन जो आवेदन दे रहा है उसके समर्थन में एक शपथ लगा दीजिए, जो पहले मैंने पिछली अपने वीडियो में बताया है। तो आज की इस वीडियो में हम इतनी चर्चा करेंगे। अब मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय। जुड़े रहिए Hasan law study के साथ।